हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे केमिस्ट्री। यहाँ पर मैं class 10 के केमिस्ट्री को डिस्कस करूँगी, जो कि चैप्टर 1 है, chemical reaction and equation. इससे पहले मैंने ऑलरेडी दो वीडियोस डाल रखे हैं जिसमें मैंने एक्टिविटी 1.7 से पहले के सारे एक्टिविटी को डिस्कस कर रखा है और जो भी इंपॉर्टेंट उसमें पॉइंट्स हैं उनको भी मैंने उसमें डिस्कस किया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो एक बार उस वीडियो को जाकर ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे एक्टिविटी 1.7, ठीक है। तो एक्टिविटी 1.7 में बोला गया है कि आपको एक मग लेनी है, प्लास्टिक के मग को मग लेनी है। उसको क्या करना है, उसके बेस को क्या करना है, ड्रिल मशीन के हेल्प से होल लगानी है उसमें, एंड उसमें क्या करना है, रबर स्ट्रोपर लगानी है, ठीक है। Insert a carbon electrodes in these, uh, in these rubber stopper. Rubber stopper पे आपको क्या इंसर्ट करना है, कार्बन इलेक्ट्रोड्स को इंसर्ट करना है, ठीक है। Connect these electrodes to a 6 volt battery. आपको कनेक्ट करनी है 6 वोल्ट बैटरी से इलेक्ट्रोड्स को, ठीक है। Fill the mug with water. अब आप वाटर से भर दोगे मग को और इतना भरोगे ताकि तुम्हारी दोनों ही जो इलेक्ट्रोड्स है वो पूरी तरह से इमर्ज हो जाए, ठीक है। और कुछ amount of dilute sulphuric acid भी इसमें हम डालेंगे वाटर में। टेक 2 टेस्ट ट्यूब, और 2 टेस्ट ट्यूब लेंगे, उन दोनों में भी पानी फिल कर देंगे और उसके बाद उसको इन्वर्ट कर देंगे और दोनों ही 2 कार्बन इलेक्ट्रोड्स के ओवर मतलब इन्वर्टेड कर, इन्वर्ट कर देंगे, जैसा कि पिक्चर में दिखा रखा है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट उसके बाद आपको क्या करना है, स्विच ऑन कर देना है जिससे करंट उसमें फ्लो करेगी। नाउ उसको कुछ समय के लिए छोड़ दोगे बिना डिस्टर्ब किए, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, तो आप देखोगे कि, अ, यू ऑब्जर्व करोगे कि जो बबल्स जो है दोनों ही इलेक्ट्रोड जो है उनमें बबल्स बन रहे हैं, ठीक है। बबल्स जैसा कि पिक्चर में भी देख पा रहे हो, बबल्स बन रहे हैं इसमें, ठीक है। अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा गया, जो गैसेस यहाँ पे बन रही हैं, क्या दोनों ही ट्यूब में जो गैसेस की अमाउंट है, गैसेस की जो वॉल्यूम है सेम है या फिर डिफरेंट है। फिर उसके बाद यहाँ बता रखा है, once a test tube is filled with a respected gases remove them carefully. जब उसमें फील हो जाएगा, हर एक इंडिविजुअल टेस्ट ट्यूब में फील हो जाएगी गैसेस, तो उसको काफ़ी केयरफुल तरीके से उसको वहाँ से रिमूव कर देना है, ठीक है। उसके बाद आप आइडेंटिफाई करोगे कि किस वाले टेस्ट ट्यूब में कौन सी गैसेस प्रेजेंट है, किस में ऑक्सीजन प्रेजेंट है और किस में कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट है। ये कैसे आप देखोगे, किस तरीके से आइडेंटिफाई करोगे, और साथ ही साथ किसमें कितनी, अ, कौन सी गैसेस प्रेजेंट है वो कैसे आइडेंटिफाई करोगे। तो इसके लिए पहले हमें करना क्या है कि दोनों जब आप टेस्ट ट्यूब को निकालोगे तो एक में ऑक्सीजन होगा और एक में हाइड्रोजन होगा। तो हम बर्नर को, अ, बर्नर को टेस्ट ट्यूब के नियर बाय लेकर आएँगे। अगर पॉप साउंड आए तो हम समझ जाएँगे कि उस टेस्ट ट्यूब में कौन सी गैसेस प्रेजेंट है, तो हाइड्रोजन।
अगर बर्नर को नियर बाय लेकर आए टेस्ट ट्यूब के और वहाँ पर जो इंटेंसिटी है बर्नर की वो काफ़ी फ्लेम की जो इंटेंसिटी है हाई हो जाए तो आप समझ जाना कि वहाँ पर कौन सी गैसेस है, ऑक्सीजन है। इस तरीके से हम दोनों ही टेस्ट ट्यूब में कौन सी गैसेस प्रेजेंट है वो हम फाइंड आउट कर लेंगे। दूसरा क्वेश्चन है कि वॉल्यूम किसमें ज़्यादा, वॉल्यूम दोनों में सेम रहेगा गैसेस का या डिफरेंट रहेगा। तो होगा क्या कि हाइड्रोजन का जो वॉल्यूम होगा वो डबल होगा ऑक्सीजन के वॉल्यूम से। ऐसा क्यों? क्योंकि एक्चुअली यहाँ पर वाटर जो होता है उसका मोलिकुलर जो फॉर्मूला होता है वो होता है एच टू ओ, जिसमें हाइड्रोजन के दो एटम्स होते हैं और ऑक्सीजन के एक एटम्स। इसकी जो रेशियो होती है टू इज टू वन में होता है। इस वजह से हाइड्रोजन का जो वॉल्यूम होगा वो टू टाइम्स ज़्यादा होगा ऑक्सीजन के वॉल्यूम से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछे जा सकते हैं कि ऐसा, नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि जो टेस्ट ट्यूब यहाँ पर हमने यूज करा है इनमें किन में आपका एनोड में कौन सी गैसेस बनेगी और कैथोड में कौन सी गैसेस बनेगी। तो याद रखो कि एनोड में हमेशा ऑक्सीजन गैसेस बनेगी और जो कैथोड है उसमें कौन सा हाइड्रोजन, ठीक है। नाउ नेक्स्ट से हम आते हैं एक्टिविटी 1.8 में। तो ये सारे जो क्वेश्चन बन सकते थे 1.7 में वो सारे मैंने यहाँ पर डिस्कस कर दिए। नाउ नेक्स्ट यहाँ पर हम आते हैं एक्टिविटी 1.8 में। Take about 2 gram silver chloride in in an china dish. What is, what is its colour? आप आइडेंट देख लो कि कौन सा कलर है पहले सिल्वर क्लोराइड का। ना उसके बाद आप चाइना डिश में जो आपने सिल्वर क्लोराइड रखा है उसको सनलाइट के पास रख दो कुछ समय के लिए। उसके बाद अब उसके कलर को, सिल्वर क्लोराइड के जो कलर है उनको देखो क्या कोई चेंजेस आई है नहीं। तो आप देखोगे कि जो सिल्वर क्लोराइड है पहले वाइट कलर की थी, अब वो सनलाइट के प्रेजेंस में रखने से क्या हुआ, वो ग्रे कलर में कन्वर्ट हो गया। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि वो डिकम्पोज्ड हो गया और जो सिल्वर क्लोराइड है वो सिल्वर और क्लोरीन में क्या हो गया, कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो लाइट के प्रेजेंस में क्या हुआ कि सिल्वर क्लोराइड जो है सिल्वर और क्लोरीन में क्या हो गया, डिवाइड हो गया, ठीक है। नाउ नेक्स्ट यहाँ पर दे रखा है कि सिल्वर ब्रोमाइड में भी ऐसे ही देखने को मिलेगा। जब आप सिल्वर ब्रोमाइड को सनलाइट के प्रेजेंस में छोड़ दोगे तो सिल्वर और ब्रोमीन जो है वो अलग हो जाएँगे। The above reaction are use in the black and white photography. जो दोनों ही जो रिएक्शन है हम उसको ब्लैक या व्हाइट फोटोग्राफी में करते हैं। What form of energy is cause this decomposition reaction, किस टाइप की एनर्जी यहाँ पर रिक्वायरमेंट हो रही है, तो यहाँ पर सनलाइट जो मतलब कह सकते हो लाइट एनर्जी का यूज हो रहा है। We have seen that the decomposition reaction required energy either in the form of heat, या तो वो एनर्जी हीट के फॉर्म में यूज करती है या लाइट के फॉर्म में, ठीक है, और इलेक्ट्रिसिटी, और ब्रेकिंग डाउन द रिएक्टर, और रिएक्टेंट को क्या करता है, ब्रेक डाउन कर देता है, ठीक है। वो एनर्जी हीट या फिर लाइट के फॉर्म में यूज करती है, उसे उस एनर्जी को एब्जॉर्ब करके वो क्या करती है, रिएक्टेंट्स को ब्रेक डाउन कर देती है।
रिएक्टेंट्स, यहाँ पर reaction in which the energy is observe, इस रिएक्शन में क्या हो रहा है कि एनर्जी को एब्जॉर्ब किया जा रहा है, दैट्स वाई इसे हम बोलते हैं इंडोथर्मिक रिएक्शन। इसे हम क्या बोलते हैं, इंडोथर्मिक रिएक्शन। नाउ नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है, carry out the following activity. Take about a 2 gram of bromium hydroxide in the test tube, उसमें आपको 1 ग्राम ऐड करना है अमोनियम क्लोराइड, उन दोनों को मिक्स करना ग्लास रॉड के हेल्प से। नाउ आप, आप टच करो बॉटम पार्ट जो टेस्ट ट्यूब का, तो आप देखोगे कि बॉटम पार्ट काफ़ी ज़्यादा ठंडा है। ऐसा इसलिए क्योंकि वो, अ, एनवायरनमेंट के जो हीट है उसको क्या कर ले रहा है, एब्जॉर्ब कर ले रहा है, ठीक है। तो रिएक्शन जो है ऑब्जर्व कर रही हीट, हीट को, तो हम कह सकते हैं ये किस टाइप का रिएक्शन है, तो आप बोलोगे इंडोथर्मिक रिएक्शन है, ठीक है। एक्चुअली हमने यहाँ पर जो एक्टिविटी कराया 1.7, 1.8 और उससे पहले जो हमने 1.5, 1.6, 1.7 सारे जो एक्टिविटीज़ थे वो टोटली डिपेंड थे किस टाइप के रिएक्शन में, तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन, ठीक है, सारे के सारे डिकम्पोजिशन रिएक्शन थे। तो एक्चुअली हमने डिकम्पोजिशन रिएक्शन क्या है उसको थोड़ा हम लोग देख लेते हैं। डिकम्पोजिशन रिएक्शन में क्या होता है, जो रिएक्टेंट होते हैं वो उस, उनका ब्रेकडाउन होता है और दो या दो से अधिक प्रोडक्ट फॉर्म्ड होते हैं, ठीक है। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। एक होता है हमारा थर्मल, थर्मल डिकम्पोजिशन, दूसरी होती है इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन और थर्ड आपका होता है फोटो डिकम्पोजिशन, ठीक है। तो हमने इलेक्ट्रोलाइटिक का तो देखा जिसमें हमारी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन सेपरेट हो गई, वाटर से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन सेपरेट हो गई, तो ये हमारा इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन था। फोटो डिकम्पोजिशन में हमने देखा जब आप, अ, जो सिल्वर क्लोराइड को सनलाइट के प्रेजेंस में रख रहे हो तो सिल्वर और क्लोरीन सेपरेट हो जा रहा है, वो किस प्रोसेस के जरिए हो रहा है, तो फोटो डिकम्पोजिशन प्रोसेस के जरिए। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन, क्वेश्चन जो गिवन है यहाँ पर। पहला क्वेश्चन दे रखा है the solution of the substance X is use for white washing, ठीक है। तो वो एक्स जो सबस्टांस है उसका क्या नाम है, तो नाम क्या हुआ, कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है। इसके फॉर्मूले क्या होते हैं, सी ए ओ, ठीक है। Write a reaction of the substance X named in above with water. जब आप कैल्शियम ऑक्साइड को जब आप वाटर के साथ रिएक्ट करोगे तो क्या बनेगा, कौन सा प्रोडक्ट बनकर तैयार होगा, तो वो बनेगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। क्या बनेगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। सेकेंड नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि जब आप 1.7 एक्टिविटी कर रहे थे तो उसमें जो टेस्ट ट्यूब में जो गैसेस बनी थी उसमें जो वॉल्यूम है गैसेस का एक टेस्ट ट्यूब में ज़्यादा था, एक टेस्ट ट्यूब में कम था, तो किसकी वॉल्यूम ज़्यादा थी, तो ऑफकोर्स हाइड्रोजन की वॉल्यूम ज़्यादा थी, ऑक्सीजन की वॉल्यूम कम थी। ऐसा इसलिए क्योंकि जो वाटर है उस, उसका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है वो एच टू ओ होता है, मीन्स वाट यहाँ पे जो रेशियो होता है टू इज टू वन के फॉर्म में रहता है, इस वजह से हाइड्रोजन की वॉल्यूम जो है वो ट्वाइस, टू टाइम्स ज़्यादा होगी ऑक्सीजन से, ठीक है। नाउ नेक्स्ट हम पढ़ेंगे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, इसको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए बाय।